सो हे गाइस, कहते हैं आप सब लोग। Redmi Note 12 Turbo जो है ऑफिशियली चाइना के अंदर लॉन्च हो चुका है एंड जो फ़ोन है काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन एंड प्राइसिंग के साथ में लॉन्च हुआ है। एंड ये जो फ़ोन है इंडिया के अंदर Redmi Note 12 Turbo के नाम से हम लोगों को देखने के लिए नहीं मिलेगा, बल्कि Poco F5 5G के नाम से देखने के लिए मिलेगा। सो आज की वीडियो में जो है हम Redmi Note 12 Turbo या जिसे हम कह सकते हैं Poco F5 5G की कंफर्म स्पेसिफिकेशन, बिल्ड, डिज़ाइन के बारे में बात करेंगे एंड बात करेंगे इसकी प्राइसिंग के बारे में कि क्या प्राइसिंग में ये फ़ोन जो है चाइना के अंदर लॉन्च हुआ है एंड किस प्राइस पॉइंट में जो है ये हमें इंडिया के अंदर देखने के लिए मिल सकता है। सो वीडियो को जो है फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ़ोन के बिल्ड एंड डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे जो है हम लोगों को बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा एंड जो बैक है वो ग्लास की देखने के लिए मिलेगी एंड ओवरऑल जो लुक है वो बॉक्सी टाइप का सा देखने के लिए मिलेगा। एंड फ्रंट पे जो है हम लोगों को सेंटर पंच होने वाली एक डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगी 6.67 इंच की 120 रिफ्रेश रेट के साथ में एमोलेड पैनल जो है ये रहेगा फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में एंड इसके अंदर जो है हम लोगों को 12 बिट का पैनल देखने के लिए मिलेगा। तो कलर भी जो है काफ़ी अच्छे देखने के लिए मिलेंगे एंड इसके अंदर जो है हम लोगों को साइड माउंटेड वाला फिंगरप्रिंट देखने के लिए मिलेगा। पहले बताया जा रहा था कि इन स्क्रीन वाला देखने के लिए मिलेगा, बट जब ये फोन लॉन्च हुआ है तो इसके अंदर जो है हम लोगों को साइड माउंटेड वाला फिंगरप्रिंट देखने के लिए मिल रहा है। एंड इसके अंदर जो है आर ब्लास्टर देखने के लिए मिल जाएगा, 3.5 जैक देखने के लिए भी मिल जाएगा, साथ के साथ डुअल स्टीरियो स्पीकर भी देखने के लिए मिल जाएगा। एंड अब बात करते हैं फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में, जो कि एक हाईलाइटिंग पॉइंट है इस फ़ोन का। तो इसमें जो है हम लोगों को स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन टू वाला प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है, जो कि एक लेटेस्ट प्रोसेसर है, साथ के साथ काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर भी है। एंड अगर इसके एंटूटू स्कोर की बात करें तो यहाँ पे जो बताया जा रहा है कि 1 मिलियन तक का जो है इसके अंदर एंटूटू स्कोर देखने के लिए मिल जाएगा। रैम एंड रोम टाइप की बात करें तो यहाँ पे जो L P D D R five X वाली रैम देखने के लिए मिलेगी U F S three point one storage के साथ में। एंड फोन का जो प्रोसेसर है फाइव जी होने वाला है एंड फाइव जी के अच्छे खासे बैंड भी प्रोवाइड करवा देगा, तो फाइव जी में भी कोई दिक्कत रहने वाली नहीं है। तो फ़ोन का जो प्रोसेसर है काफ़ी अच्छा लिया है redmi वालों ने इस प्राइस रेंज के अंदर, एक बिग थम्स अप है redmi वालों को। एंड अब बात करते हैं फ़ोन के कैमरास के बारे में। तो यहाँ पे जो है हम लोगों को रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा। जो प्राइमरी सेंसर है वो है 64 मेगापिक्सल का ओ I S के साथ में एंड जो सेकेंडरी है वो है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड जो थर्ड है वो है 2 मेगापिक्सल का मैक्रो। एंड फ्रंट में जो है 16 मेगापिक्सल की सेंसर देखने के लिए मिलेगा सेल्फी के लिए। रेयर से जो है आप 4K video record आराम से कर पाएंगे एंड फ्रंट से जो है टेन एटी पे वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो कैमरा जो है आपको ठीक ठाक देखने के लिए मिल जाएगा फोन में। बैटरी एंड चार्जिंग स्पीड की बात की जाए तो यहाँ पे जो है फोन के अंदर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलेगी टाइप सी पोर्ट के साथ में, जो कि सपोर्ट करेगी 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग को। एंड 67 वॉट का जो फास्ट चार्जर है हम लोगों को बॉक्स के अंदर ही देखने के लिए मिल जाएगा। एंड्रॉइड वर्जन एंड यूआई की बात करें तो फोन में जो out of the box Android 13 देखने के लिए मिलेगा। एंड ये फोन है इंडिया के अंदर पोको की ब्रांडिंग के साथ में आएगा, तो पोको लॉन्चर देखने के लिए मिलेगा एम आई you आई के साथ में। फोन के सेंसर्स की बात करें तो यहाँ पे जो है आप लोगों को सारे नेसेसरी सेंसर्स देखने के लिए मिल जाएंगे, तो वहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ओवरऑल जो है कुछ इस तरीके की स्पेसिफिकेशन रहने वाली है Redmi Note 12 Turbo and जिसे हम कह सकते हैं Poco F5 5G की। एंड अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की कि फ़ोन की प्राइसिंग क्या रखी गई है। तो पहले बात करेंगे चाइनीज़ मार्केट में जो है इसकी प्राइसिंग क्या रखी गई है। तो बात करेंगे इसके बेस वेरिएंट की eight two fifty six G B वाले की, तो वहाँ पे जो है इसकी प्राइसिंग चाइना के अंदर ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है, जो कि एक काफ़ी अच्छी एंड एग्रेसिव प्राइसिंग है। एंड उसके हिसाब से अगर इसकी स्पेसिफिकेशन भी देखी जाए तो काफ़ी अच्छी है। एंड अगर बात करें कि इंडिया मार्केट में कितने रुपए का हमें लोगों को ये देखने के लिए मिलेगा, तो इंडिया के अंदर जो है ये eight two fifty six G B से स्टार्ट नहीं होगा, बल्कि six G B one twenty eight G B से जो है हम लोगों को स्टार्ट होता हुआ दिख सकता है। तो ये जो फ़ोन है जब इंडिया में poco F five five G के नाम से आएगा तो इसकी जो प्राइसिंग है अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज़ जो है हम लोगों को डेफिनेटली देखने के लिए मिल जाएगी। अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में जो है स्पेसिफिकेशन काफ़ी अच्छी है फ़ोन की एंड प्रोसेसर जो है वो भी काफ़ी अच्छा है। तो आप लोगों को कैसी लगी इसकी स्पेसिफिकेशन प्राइसिंग के हिसाब से कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एंड अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो वीडियो को भी लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मैं आप लोगों से जल्द ही मिलूंगा एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।